नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं Dr. Gautam Singh ji, senior cardiologist. नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सर, आज हम बातचीत करना चाह रहे हैं ब्लड प्रेशर पे, क्योंकि ये एक सामान्य रोग है, अक्सर हमारे सुनने में आ जाता है कि हर व्यक्ति ये कहता है कि बीपी कितना है, कितना ब्लड प्रेशर हो गया। तो सब सबसे पहले हम जानना चाह रहे हैं कि जो ब्लड प्रेशर है, इस टर्म का मतलब क्या होता
देखिए, ब्लड प्रेशर का मतलब ये होता है कि हमारे बॉडी में जो खून हमारे हार्ट से निकलता है और वो अल्टीमेटली जो हमारे बॉडी के लास्ट अंग तक जाता है, तो वो कितने प्रेशर से हमारे बॉडी के अंदर फ्लो करता है, उस प्रेशर को जो है वो ब्लड प्रेशर कहा गया है। अगर हम इसकी कंपैरिजन करें एक नॉर्मल पाइप, पानी के पाइप से, तो हम ये देखें जो पानी का पाइप है उसके अंदर जब हम नलका खोल देते हैं तो जितने प्रेशर से नलके में पानी आ रहा है उतने ही प्रेशर से जो है वो पाइप में आगे भी पानी आता है। तो जो जो वो प्रेशर का मेजरमेंट है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ये प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाए तो भी हमारे को नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आप मान लीजिए कि पाइप के अंदर जो है वो प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाए तो पाइप फट भी सकता है। इसी तरह से हमारे ब्रेन की या हमारे बॉडी के अंदर कोई नस फट भी सकती है। और अगर जो है ये बहुत कम हो जाएगा तो हो सकता है कि बिल्कुल पानी आगे तक नहीं जाएगा, आगे तक पहुंचेगा ही नहीं, तो इसमें लो ब्लड प्रेशर भी जो है हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। तो इसलिए एक एवरेज ब्लड प्रेशर जो है हमारे बॉडी में होना चाहिए, जिससे ज्यादा ब्लड प्रेशर भी नुकसान पहुंचाएगा और कम ब्लड प्रेशर भी नुकसान पहुंचाएगा। मगर अगर हम ये समझना चाहते हैं कि ब्लड प्रेशर अल्टीमेटली क्या है, तो जितना प्रेशर वो ब्लड जो है हमारे बॉडी के वेसल्स के ऊपर एग्जर्ट कर रहा है जब वो ट्रैवल कर रहा है उसके उसके थ्रू, यानी कि जब हमारे खून की नलियों से खून जो है वो ट्रैवल कर रहा है, जा रहा है एक जगह से दूसरी जगह, और उस दौरान वो कितना प्रेशर हमारे खून की नसों के ऊपर जो है वो डाल रहा है, उस प्रेशर को जो है वो ब्लड प्रेशर कहा गया
है। सर, नॉर्मल ये कितना होना चाहिए?
देखिए, नॉर्मली ब्लड प्रेशर, देखिए भगवान ने तो किसी के ऊपर स्टैंप लगा के भेजा नहीं कि हमारा ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए, तो कैसे पता चला? तो डॉक्टर्स ने जो है वो बहुत सारे कॉलेज के लड़के लड़कियों को, कई हजार लड़के लड़कियों का ब्लड प्रेशर चेक कर लिया और ये देखा कि नब्बे परसेंट लोग जो है उनका ब्लड प्रेशर 120 ऊपर का सिस्टोलिक और डायस्टोलिक जो है वो 80, इसके आसपास जो है वो ब्लड प्रेशर है। तो इस रेंज को जो है 120-80 की जो रेंज है, जो मैजिकल नंबर है, जो हर आदमी इस नंबर को जानता है, पहचानता है और इसके बारे में बात करता है, तो 120-80 की रेंज जो है वो ऐसे डिसाइड हो गई है। मगर उसके बाद जो है वो बहुत सारी रिसर्चेज हुई हैं। रिसर्चेज में जो है वो ये पाया गया पहले कि जो लोगों का ब्लड प्रेशर थोड़ा सा ज्यादा है उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, उनकी उनका जीवन कम नहीं हो रहा है।
तो थोड़ा सा ज़्यादा ब्लड प्रेशर को भी जो है वो ओके माना गया। ये डेफिनेटली कहा गया कि ये ब्लड प्रेशर ज़्यादा है नॉर्मल से, मगर ठीक है। मगर जैसे जैसे रिसर्च जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट होती गई और इसके अंदर और डाटा जो है वो एड ऑन होता गया और जानकारी प्राप्त होती गई, तो इसमें ये पाया कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर 120 सिस्टोलिक और 90 सिस्टोलिक के बीच में है और हमारा डायस्टोलिक 80 और 60 के बीच में है, तो ये ब्लड प्रेशर की जो है एक रेंज होती है जिसको नॉर्मल रेंज कहा गया है। तो ऊपर वाला 120 की जगह हम बोलेंगे 90 बाय 190 टू 120, 90 से लेके 120 के बीच में, और नीचे वाला 80 की जगह हम बोलेंगे 60 से लेके 80 के बीच में। कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट कहता है कि जी हमारा ब्लड प्रेशर 96 बाय 62 हो गया, तो क्या ये बहुत लो ब्लड प्रेशर है, मैं तो बहुत परेशान हो गया, बहुत टेंशन में आ गया। तो ये बहुत लो ब्लड प्रेशर नहीं है, डेफिनेटली लोअर साइड पे है, मगर low lower side of the range में है, मगर लो ब्लड प्रेशर नहीं है। तो ऐसे में हमारे को जो है वो घबराना नहीं चाहिए। और इस चीज़ का फायदा उठा के कई बार जो है मैं ये देखता हूँ कि कई क्वैक्स जो होते हैं, झोला छाप डॉक्टर्स जो होते हैं, क्वैक्स होते हैं, वो इस चीज़ का फायदा उठाते हैं। पेशेंट जो है अपना ब्लड प्रेशर खुद मॉनिटर नहीं करते, डॉक्टर के पास जाते हैं, कहते हैं कमजोरी लग रही है, वो कहते हैं कि जी आपका ब्लड प्रेशर हमने चेक किया, ब्लड प्रेशर आपका लो है, बहुत लो है आपका ब्लड प्रेशर, और मैं एक दवाई दे देता हूँ, आपका ब्लड प्रेशर जो है उससे सही हो जाएगा। और इस तरह की जो है वो चीजें करते हैं, तो लोग ब्लड प्रेशर को लेके बहुत ज्यादा वरिड होते हैं। अब ये तो ब्लड प्रेशर की हमने बात कर ली उन लोगों के अंदर जो लोग नॉर्मल हैं। अब हम ब्लड प्रेशर की बात करते हैं उन लोगों के अंदर जो लोग अब नॉर्मल है। अब नॉर्मल का मतलब क्या है? नॉर्मल से हटके। नॉर्मल से हटके कौन है? मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है, उसको ब्रेन के अंदर जो है वो ब्लीडिंग हो गई है या उसको ब्रेन के अंदर क्लॉटिंग हो गई है, तो ऐसी स्थिति में जो है हम 120 80 का ब्लड प्रेशर शायद नहीं चाहेंगे उस मरीज के लिए। उस मरीज के हिसाब से उसका ब्लड प्रेशर रखा जाएगा। कई बार जो है ऐसे मरीज का ब्लड प्रेशर जो है हम डेढ़ सौ सिस्टोलिक और नब्बे डायस्टोलिक के बीच में रखते हैं, जिससे ब्रेन के अंदर जो है परफ्यूजन थोड़ी सी ज्यादा हो या थोड़ी सी बेटर हो और जो इस्कीमिक एरियाज हैं या उनके अंदर जो है कोई भी खून की कमी ना होने पाए। मगर इस पे भी जो है वो उनके परिजन जो होते हैं, उनके घर के लोग जो होते हैं, वो बार बार डॉक्टर से कहते रहते हैं कि अभी भी ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, अभी भी ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, क्योंकि उनके मन में जो है वो 120 80 की फिगर होती है। तो ये 120 80 की फिगर जो है वो बिल्कुल नॉर्मल स्थिति के अंदर है। या अब नॉर्मल स्थिति के अंदर मान लीजिए कोई क्रॉनिक किडनी डिजीज का पेशेंट है, उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। जब हम मेजर करते हैं तो कई बार 210, 220, 230 उनका ब्लड प्रेशर होता है और डायस्टोलिक उनका जो है वो 130, 120, 130 इतना ब्लड डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर भी हो जाता है। ऐसी स्थिति में जो है हम ये नहीं कह रहे कि वो ब्लड प्रेशर उनके लिए सही है, मगर ऐसी स्थिति में जो ब्लड प्रेशर की दवाइयां हैं उनको दे के ब्लड प्रेशर को थोड़ा कम किया जा सकता है।
ब्लड प्रेशर में एक और बड़ी खास कैटेगरी होती है जिसको हम आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन कहते हैं। आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन जो है ये थोड़ा ज़्यादा उम्र के लोगों में होता है जिसपे उम्र बढ़ जाती है। यानी कि अगर हम मान के चलेंगे तो पैंसठ साल से ऊपर के जो लोग होते हैं उनमें ही आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन देखा जाता है। आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन में क्या होता है कि ऊपर वाला जो सिस्टोलिक बीपी है वो तो ज़्यादा हो जाता है और जो डायस्टोलिक बीपी है वो ज़्यादा नहीं होता। यानी कि उनका ब्लड प्रेशर किस हिसाब से होगा? उनका ब्लड प्रेशर होगा 170 बाय बहत्तर 170 बाय 72 या उनका ब्लड प्रेशर होगा 180 बाय 62 या 64। तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर जो है वो इवेल्युएट करता है कि दवाई देने से जो है वो ऊपर का बीपी कितना नीचे आएगा और नीचे का बीपी ज़्यादा नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर नीचे का बीपी भी ज़्यादा लो हो गया तो कहीं उनको कोई और दिक्कत ना हो जाए। तो उसको डॉक्टर जो है वो इवेल्युएट करता है। मगर ऐसे मरीज़ भी डॉक्टर के पास बार बार आके ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब बीपी अभी भी बढ़ा हुआ है, बीपी अभी भी बढ़ा हुआ है, बीपी क्योंकि उनके दिमाग में जो है वो 120 80 वाली फिगर होती है। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि डेफिनेटली मेजोरिटी ऑफ़ लोगों के अंदर जो है हम नॉर्मल ब्लड प्रेशर 120 80 का जो मैजिक नंबर है उसको बोल सकते हैं। मगर अगर कोई स्थिति आ गई है जिसमें कोई बीमारी आ गई है या कोई आपका कोई इलाज चल रहा है तो उसमें आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि आपके लिए कितना ब्लड प्रेशर ठीक है।
सर, लेकिन कई बार हमने ये देखा है कि कुछ लोग ये कहते हैं कि हमारा 160 ब्लड प्रेशर रहता है ऊपर का, लेकिन हमें काम करने वगैरह में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, हम सारे काम डेली रूटीन की एक्सरसाइजेज वगैरह सब आराम से कर रहे हैं। अगर लेकिन अगर हम मेडिकल के पॉइंट ऑफ़ व्यू से देखें तो शायद 160 बहुत ज़्यादा है।
बिल्कुल। बिल्कुल 160 भी बहुत ज़्यादा है, 140 भी ज़्यादा है। 140 90 के तो पेशेंट्स मानने से इनकार कर देते हैं कि उनको दवाई की शायद ज़रूरत भी होगी। वन सिक्सटी काफ़ी ज़्यादा है, हमें नुकसान भी पहुँचा सकता है। और ब्लड प्रेशर को जो है एक हम नॉर्मल अगर मेडिकल स्कूल में हम बात करें, मेडिकल कॉलेजेस में बात करें, तो ब्लड प्रेशर को जो है वो साइलेंट किलर के नाम से कहा गया है, क्योंकि कुछ ज़्यादा सिम्टम्स होते नहीं है जब तक कि बहुत ज़्यादा नुकसान ना पहुँचा दे। हमारी बॉडी में जो हमारी खून की वेसल्स होती हैं ये मस्कुलर होती हैं, इसके अंदर मसल सेल्स होते हैं और मसल्स की एक प्रॉपर्टी होती है कि जितना उसको आप एक्सर्ट करोगे, जितना उसकी एक्सरसाइज करोगे, उतनी वो टफ हो जाएगी, उतनी वो बढ़ जाएगी। जैसे कि हम ये कहते हैं कि सलमान खान ने जो है वो बहुत डंबल्स उठाए तो उसके डोले बड़े बड़े हो गए। इसी तरह से अगर हमारी खून की जो नस है उसको एक्सरसाइज ज्यादा करनी पड़ेगी, यानी कि ज्यादा ब्लड प्रेशर कैरी करना पड़ेगा, तो हमारी ब्लड वेसल्स भी जो है वो थिक हो जाएँगी, वो उनकी ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाएगी, उनके अंदर का लचकीलापन खत्म हो जाएगा।
जैसे कि जो नॉर्मल अगर हम एक कंडूट की बात करें या एक कोई वेसल की बात करें तो अगर जितना उसमें प्रेशर होगा वो फूल जाएगी या सुकुड़ जाएगी। इस फूलने और सुकुड़ने से जो है हमारे बॉडी के अंदर बहुत चेंजेस आते हैं। जैसे कि सर्दी का समय होता है तो हमारा फेस एकदम फेयर दिखने लगता है, क्योंकि हमारे फेस के अंदर जो है जो खून की नलियाँ होती हैं वो सुकुड़ जाती हैं तो खून का बहाव कम हो जाता है। या अगर जो है हम कहते हैं कि कोई लड़की शर्मा रही है तो उसका, उसके चेहरा बिल्कुल लाल लाल उसके गाल हो जाते हैं, क्योंकि खून की नली जो है वो रिलैक्स करती है, डायलेट करती है और खून का बहाव जो है स्किन की तरफ़ बढ़ जाता है। तो ये क्वालिटी है हमारे ब्लड वेसल्स की। तो ये क्वालिटी खत्म हो जाती है अगर कांस्टेंट जो है वो ब्लड प्रेशर हमारा हाई रहेगा। और जैसे कि अगर हम जो है वो समझने की कोशिश करें फॉर सिंपल अंडरस्टैंडिंग, एक नदी है और नदी के अंदर से पानी जा रहा है, तो जहां जहां नदी घूमेगी वहां वहां नदी जो है वो बाहर के हिस्से को खाएगी। जितने प्रेशर से पानी जाएगा वो बाहर के हिस्से को खाएगी और जो नीचे का हिस्सा है उसके अंदर जो है वो कचरा जमा होता जाएगा। तो नदी जो जहां भी घुमाव खाएगी, इसी तरह से हमारी ब्लड वेसल जहां भी घुमाव खाएगी, अगर प्रेशर ज्यादा होगा तो हमारी ब्लड वेसल जो है वो हमारे फिर वेसल की एपिथेलियम को जो है, जो ब्लड प्रेशर है वो हमारी वेसल की एपिथेलियम को इरोड करेगा और हमारे जो ब्लड वेसल की क्वालिटी है या उसके अंदर क्लॉट बनने की संभावना जो है वो बढ़ जाएगी। ऐसी स्थिति में ही हाई ब्लड प्रेशर से जो हार्ट अटैक आ जाता है लोगों को। फिर कई बार ऐसा होता है जब प्रॉब्लम आ जाती है तो लोग ये कहते हैं कि जी हमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, अचानक से कैसे हो गया? तो वो अचानक से कुछ भी नहीं होता है, हर चीज होने में टाइम लगता है। बहुत कम ऐसी चीज होती है जो अचानक से होती हैं, मगर आप उस चीज को पहचान नहीं पाए, आप उस चीज को कंट्रोल नहीं कर पाए और आप उस चीज को रिकग्नाइज नहीं कर पाए, या आपने उस चीज में किसी ने आपको बताया उसके बाद भी आप उसको इग्नोर कर देते हैं, तो ये आगे चल के लॉन्ग टर्म जो है वो प्रॉब्लम बन जाती है हमारे लिए।
सर, किन पेशेंट में हम कह सकते हैं कि वो लो ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं और कौन से हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, कौन सी ऐसी स्थितियाँ?
देखिए, अगर 120-80 से ऊपर किसी का ब्लड प्रेशर है तो उसको हम जो है वो हाई ब्लड प्रेशर कह सकते हैं। मगर जो हमारी मेडिकल साइंस है आज की डेट में वो ये कहती है कि 129 तक, एक सौ उनतीस तक सिस्टोलिक और 89 तक डायस्टोलिक में हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम लाइफस्टाइल मैनेजमेंट करके, लाइफस्टाइल चेंजेस करके अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें। इसमें हमें समझना ही चाहिए कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमारे लाइफस्टाइल में हमारे ब्लड प्रेशर को कम कर सकती हैं, या आ, हमारे लाइफस्टाइल में गलत ऐसी कौन सी चीजें जो हमारे ब्लड प्रेशर को बढ़ा रही हैं। तो अगर हम अपनी लाइफस्टाइल चेंजेस से अपने ब्लड प्रेशर को कम करना चाहते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा जरूरी है वेट लॉस करना। जितना हम वेट लॉस करेंगे उतना हमारा ब्लड प्रेशर कम होगा। अगर हम पांच किलो वजन कम करते हैं तो उसमें हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो पंद्रह एम एम सिस्टोलिक तक जो है वो कम हो सकता है।
उसके बाद स्टॉप स्मोकिंग, अगर हम स्मोकिंग करते हैं या कोई भी तरह से तंबाकू का सेवन करते हैं तो उससे हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ता है। तो अगर तंबाकू का सेवन हम बंद कर देंगे तो हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो घट जाएगा। अल्कोहल जो है वो शुरुआती जो कुछ जाम होते हैं, शुरुआती जो क्वांटिटीज होती हैं उसके अंदर हमारे बॉडी में ब्लड प्रेशर को डाउन करता है और उसके बाद हमारे ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है। तो अल्कोहल भी हमारे बॉडी में ब्लड प्रेशर को बहुत ज़्यादा वेरिएशन देता है। उसके बाद कोई भी एडिक्टिव ड्रग्स होती हैं, जैसे कि ड्रग एडिक्ट्स होते हैं जो ड्रग्स लेते हैं, उसमें भी जो है वो ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आ, कई ऐसी बीमारियां होती हैं जिसके अंदर जैसे किडनी की बीमारी है उसके अंदर ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, हार्ट की बीमारी है उसके अंदर ब्लड प्रेशर कुछ बीमारियों में कम हो जाता है, कुछ बीमारियों में बढ़ जाता है। तो कई ऐसी चीजें होती हैं जिसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर का वेरिएशन आ सकता है। मगर अल्टीमेटली हमारे को ये देखना चाहिए कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो लाइफस्टाइल चेंजेस से सही हो सकता है तो हमारे को वो करना चाहिए। तो अपनी डाइट को कंट्रोल करें, स्मोकिंग को बंद करें, उसके बाद रेगुलर एक्सरसाइजेस करें, उसके बाद नींद बहुत इंपॉर्टेंट है, एक अच्छी स्लीप हमें लेनी चाहिए। इन सारी चीज़ों से जो है वो ब्लड प्रेशर घटता है। ब्लड प्रेशर में एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग एंटिटी है जिसको हम बोलते हैं white coat hypertension. White coat hypertension का मतलब ये है कि मरीज जब डॉक्टर के पास आता है और डॉक्टर का जो है व्हाइट कलर का कोट देखता है, वो पूरे हॉस्पिटल एटमॉस्फेयर के अंदर आता है, उसको स्मेल आ रही है अजीब सी, वो कह रहा है इतने तो बड़ी अजीब सी गंदी स्मेल है, हॉस्पिटल की हॉस्पिटल की स्मेल है, दवाइयों की स्मेल है। और वो जब डॉक्टर के पास अपना बीपी चेक कराने जाता है तो उसका बीपी ज्यादा आता है, मगर घर में जब वो अपना बीपी चेक करता है तो उसका बीपी नॉर्मल आता है। तो इसको व्हाइट कोट हाइपरटेंशन कहते हैं। इसके लिए भी बहुत तौर तरीके हैं डायग्नोस करने के, जिनको हम आगे भी डिस्कस करेंगे। तो व्हाइट कोट हाइपरटेंशन को भी जो है कंट्रोल किया जा सकता है। उसके बाद कई ऐसे तरीके होते हैं जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर ठीक से चेक नहीं हो पाता। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम बोलते हैं डॉक्टर बायस। डॉक्टर बायस का मतलब ये डॉक्टर उम्मीद कर रहा है कि आपका ब्लड प्रेशर जो है वो कम होगा, तो आपका ब्लड प्रेशर अगर ज्यादा भी है तो डॉक्टर ठीक से उसको सुन नहीं पाता और उसको ये लगता है कि आपका ब्लड प्रेशर कम है या ठीक है। तो डॉक्टर बायस की वजह से भी आपके ब्लड प्रेशर के अंदर वेरिएशन आ सकती है। या जैसे हम आला लगा के और ब्लड प्रेशर चेक करते हैं, मशीनों से चेक करते हैं, अब तो डिजिटल मशीनें काफी ज्यादा आ गई हैं, मगर जैसे हम मर्क्यूरी मशीन से चेक करते हैं या डिजिटल मैनोमीटर से चेक करते हैं, तो अगर कोई बुजुर्ग सा डॉक्टर है उसकी सुनाई ठीक से नहीं देता, तो जब वो सुनेगा तो उसको ब्लड प्रेशर ठीक से सुनाई नहीं देगा, तो ज्यादा ब्लड प्रेशर को वो कम भी बता सकता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम जो है वो कई बार देखी जा सकती है कि बहुत बुजुर्ग डॉक्टर जो है वो बीपी चेक कर रहे हैं और बीपी ठीक से जो है वो रिकॉर्ड नहीं हो रहा और ठीक से उसका मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है।
तो ये सारे कारण हो सकते हैं ब्लड प्रेशर के वेरिएशंस के लिए। ब्लड प्रेशर आपका ठीक से क्यों नहीं आ रहा है या आपका ब्लड प्रेशर जो है वो ज़्यादा क्यों आ रहा है। अगर सर्दी का बहुत समय है, आप ठंड में बैठे हैं, आपको ठंड लग रही है तो आप ब्लड प्रेशर लेने जाएँगे, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ होगा। तो अगर जो बीपी का कफ है, मान लीजिए कोई हेल्दी आदमी है, उसका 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 आर्म बहुत बड़ा है या कोई बहुत ही छोटा व्यक्ति है, उसके अंदर अगर बीपी का कफ जो है हमने स्मॉल साइज का नहीं लिया, लार्ज साइज का नहीं लिया उसके बॉडी के हिसाब से, तो उससे भी जो है वो ब्लड प्रेशर में वेरिएशन आ जाता है, ब्लड प्रेशर जो है वो गलत रिकॉर्डिंग आ जाती है। तो उसको भी हम गलत समझ सकते हैं कि गलती से ज्यादा या गलती से उसका जो है बीपी कम रिकॉर्ड हो रहा है। मगर अधिकतर जो लाइफस्टाइल हमें चेंजेस करने चाहिए अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए, उसमें diet, smoking cessation, alcohol, fatty food, exercise, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, और स्लीप, ये बहुत ज्यादा जरूरी है हमारे को ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए।
सर, और जिन लोगों का ब्लड प्रेशर लो होता है वो कब माना जाता है कि ये व्यक्ति लो ब्लड प्रेशर का मरीज है और उसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं?
देखिए, लो ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत कॉमन नहीं होता। बहुत सारे ऐसे मरीज होते हैं जो कई बार आके ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारा ब्लड प्रेशर तो लो रहता है। आ, उनसे हम लोग जब डिटेल में जाते हैं कि आप लो ब्लड प्रेशर के कैसे कह रहे हो, क्या कह रहे हो, तो वो कई बार कहते हैं हमारे को चक्कर आ रहा है, कई बार कहते हैं कमजोरी लग रही है, आ, ये सिम्टम्स बताते हैं। डेफिनेटली लो ब्लड प्रेशर के सिम्टम जो हैं वो बेहोशी हो सकती है, लो ब्लड प्रेशर के सिम्टम बिल्कुल लिथार्जी हो सकती है, यानी बिस्तर से बिल्कुल उठने की हिम्मत ना हो, इतनी लेवल तक कमजोरी आ जाए। अधिकतर जो है ब्लड प्रेशर लो होता है जब कोई मरीज बहुत ज्यादा बीमार होता है या सेप्टिसीमिया में होता है। एक चीज हो गई इन्फेक्शन, एक चीज हो गई इन्फेक्शन खून में फैल गया, और एक चीज है वो हद से ज्यादा तक फैल गया, सेप्टिसीमिया हो गया किसी पेशेंट को, तो उस स्थिति में जो है वो ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। और ऐसे मरीज जो है वो बहुत ज्यादा सिक होते हैं, उनको हॉस्पिटल में आईसीयू में एडमिट करते हैं और लाइफ सेविंग मेडिसिन या बीपी बढ़ाने की जो दवाइयां हैं वो उनको दी जाती हैं, जिससे उनका जो है वो बीपी बढ़ जाए और उनकी बॉडी जो है वो बीमारी से लड़ सके।
सर, आपने हाई बीपी की बात करी तो हाई बीपी में कौन कौन से खतरे रहते हैं व्यक्ति को कि उसे किस किस तरह की बीमारियाँ हो सकती है? अगर किसी व्यक्ति का कंटिन्यूसली हाई रह रहा है और वो ये सोच रहा है मेरी लाइफ तो नॉर्मल चल रही है, मुझे तो कोई टेंशन नहीं, मैं तो सारे काम कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने एक दो लोगों से बात की तो समटाइम्स वो ये कहते हैं कि हम तो योगा भी करते हैं, ये भी करते हैं, हमारा तो नॉर्मल 160 रहता है या 150 रहता है, हमें तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। तो उन्हें किस तरीके के खतरे हो सकते हैं अगर वो उसे मेंटेन ना करें?
देखिए, बिल्कुल हाई ब्लड प्रेशर जो है, अगर हम ऊपर से स्टार्ट करें तो हाई ब्लड प्रेशर सबसे पहले हमारे ब्रेन पे नुकसान पहुँचा सकता है, यानी कि ब्रेन के अंदर जो है वो ब्लीडिंग या क्लॉटिंग दोनों की समस्या आ सकती है या कोई एक समस्या आ सकती है, क्योंकि खून के जो नसें होती हैं वो बहुत बारीक हो जाती हैं ब्रेन के अंदर जाके, और अगर उसमें थोड़ा सा भी जो है वो डैमेज आ जाता है या क्लॉटिंग आ जाती है तो ब्रेन का छोटा छोटा पार्ट जो है वो बॉडी के बहुत बड़े बड़े काम को करता है। तो बॉडी के अंदर जो है वो कमियां आ जाती हैं, जैसे कि आधे साइड का लकवा हो सकता है उनको, या उनको जो है फेस डिविएशन हो सकता है उनको या उनकी एक आँख जो है वो अंधी हो सकती है ब्रेन की वजह से। तो ब्रेन के अंदर जो है वो ब्लीडिंग या क्लॉटिंग जिसको हम बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर जिसको हम बोलते हैं सेरेब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट तो सेरेब्रोवैस्कुलर एक्सीडेंट उनको जो है वो हो सकता है। अगर हम उससे नीचे आते हैं तो हमारी आँख के अंदर जो है वो कई चेंजेस जो है वो ब्लड प्रेशर ले आता है। शुरुआती चेंजेस के अंदर जो आँख के अंदर खून की नलियाँ होती हैं वो मोटी हो जाती हैं, फिर उनके अंदर थोड़ी सी लीकी हो जाती है, फिर लीकी होने के बाद जो है जो उनके अंदर हीलिंग प्रोसेस भी चल रहा है तो उसके अंदर जो है वो कॉटन वुल अपीयरेंस हमारी आँख के अंदर हो जाती है। तो ऐसी स्थिति के अंदर जब कॉटन वुल अपीयरेंस हो जाती है तो पहले लोग कहते हैं कि खाली प्रेशर पड़ रहा है, सर दर्द हो रहा है, ठीक से दिखाई नहीं दे रहा, धुंधला दिखाई दे रहा है और अल्टीमेटली जो है उनको पैपिलोडीमा भी हो सकता है और डिस्क रप्चर भी हो सकता है और रेटिनल डिटैचमेंट भी हो सकता है। यानी कि एक आँख जो है वो पूरी तरह अंधी भी हो सकती है उनकी, एक आँख से उनको दिखना बंद हो सकता है और वो रिपेयरेबल भी ना हो, वो ठीक करने योग्य भी ना हो, इतनी ज्यादा जो है वो आँख के अंदर दिक्कत आ सकती है। उसके बाद हम ये देखें कि हमारा हार्ट जो है, हार्ट के अंदर जो है वो हार्ट अटैक आ सकता है अगर हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो ज्यादा रहेगा, क्योंकि ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा तो जैसे मैंने आपको बताया कि वेसल्स जो है वो थिक हो जाएँगी, उनकी डिमांड बढ़ जाएगी और उनकी डिमांड बढ़ने की वजह से जो है क्लॉटिंग और उनके अंदर हो सकती है और क्लॉटिंग होने के बाद जो प्लाक उनके अंदर बन जाएगा तो वो हार्ट अटैक की स्थिति आ सकती है। अगर जो है वो हार्ट अटैक की स्थिति नहीं आती तो आगे चल के जो है वो हार्ट फेलियर की स्थिति आ जाती है मरीजों के अंदर, जिसके अंदर हार्ट पूरी तरह से अपना काम नहीं कर सकता, पंप नहीं कर सकता और धीरे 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 जो है या तो हार्ट बहुत थिक हो जाता है तो उसके अंदर की कैविटी कम हो जाती है तो वो ज्यादा खून को ना ले सकता है ना बाहर डाल सकता है, जिसको हम हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी कहते हैं। और अल्टीमेटली फिर वो जो है फैल के बहुत बड़ा हो जाता है और वो कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाता। तो कई बार मरीज ये कहते हैं कि जी हमारे को डॉक्टर ने बताया था कि हमारा दिल फैला हुआ है, तो ऐसे लोगों का दिल जो है वो फैल जाता है बाद में जाके, पहले थिक हो जाता है और बाद में फैल जाता है। तो अगर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल नहीं करेंगे तो हार्ट के अंदर ये चेंजेस आ सकते हैं। उसके बाद हमारी किडनीज को जो है वो ब्लड प्रेशर डैमेज करता है। अगर ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं रखेंगे तो किडनी की प्रॉब्लम हो जाएगी, किडनी क्रॉनिक किडनी डिजीज हो जाएगी। हम ये देख रहे हैं कि आजकल कितनी ज़्यादा डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर दोनों चीज बीमारियाँ हिंदुस्तान में बढ़ गई हैं और इसकी वजह से किडनी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। बहुत ज़्यादा डिमांड डायलिसिस की हो गई है, बहुत ज़्यादा डिमांड रीनल ट्रांसप्लांट की हो गई है और लोग काफ़ी ज़्यादा इससे जो है वो परेशान है। इसका मूल कारण जो है, जो मेजॉरिटी ऑफ कारण है, वो हाइपरटेंशन और डायबिटीज़ है। तो प्लीज़ अपने ब्लड प्रेशर को जो है वो कंट्रोल में रखिए, अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखिए और किडनी की बीमारी से जो है बचिए, हार्ट की बीमारी से बचिए।
अगर हम उससे और नीचे जाते हैं तो हमारे को पेरिफेरल न्यूरोपैथीज हो सकती हैं। इसका मतलब यह है कि हमारे को अपने हाथों में और पैरों में जो है वो सुनसुनाहट सी होने लगती है, भारीपन सा होने लगता है, सुनपन सा होने लगता है, अजीब सी सेंसेशन हो जाती है, जिसको टिंगलिंग सेंसेशन कहते हैं, या कोई कहता है कि मुझे कांटे लग रहे हैं, चींटियाँ काट रही हैं या सुइयाँ चुभ रही हैं, तो इस तरह की सेंसेशन हमारे को हो जाती है। पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज हो सकती है, जिसके अंदर हमारे पैर के अंदर की कोई नस के अंदर या आर्टरी के अंदर जो है वो क्लॉटिंग हो सकती है और पैर सूज जाता है, पैर में बहुत दर्द होता है और अल्टीमेटली अगर उसका इलाज ठीक से नहीं हो पाया तो वहां पे पैर का वो हिस्सा जो है वो डेड हो जाता है और ऐसी स्थिति में पैर काटने की भी नौबत आ सकती है। आपने सुना होगा कई बार हम ये कहते हैं कि डायबिटिक पेशेंट में पैर काटने की नौबत आ जाती है, या हाइपरटेंसिव पेशेंट्स में अगर पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज हो जाती है तो उंगलियां काटने की या पैर की उंगलियां काटने की नौबत आ जाती है। तो ये सारी खतरे हैं ब्लड प्रेशर के और इससे बचने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि ब्लड प्रेशर की दवाई जो है हमें खानी चाहिए। आजकल आधुनिक जो दवाइयां आ रही हैं, पुराने जमाने में तो दवाई आती थी ब्लड प्रेशर को कम करने की, मगर आजकल आधुनिक जो दवाइयां आ रही हैं उनके साइड इफेक्ट भी फायदा देते हैं। यानी कि दवाई ब्लड प्रेशर कम करने की उसका साइड इफेक्ट क्या है कि डायबिटीज नहीं होती आपको, तो ये डबल फायदा हो गया आपको कि अगर आगे चल के आपको डायबिटीज होने वाली थी तो आपको जल्दी डायबिटीज नहीं होगी। या इस तरह की ब्लड प्रेशर की दवाई आती है जिसमें यूरिक एसिड भी कम होता है, तो अगर किसी का यूरिक एसिड भी बड़ा होता है तो उसको उस तरह की ब्लड प्रेशर की दवाई दे सकते हैं कि उनका ब्लड प्रेशर भी कम होगा और यूरिक एसिड भी कम होगा एक ही गोली से। तो आजकल दवाइयां इस तरह की आ रही हैं जो बहुत फायदा देती है या हमारी हार्ट की रीमॉडलिंग को प्रिवेंट करती हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि दिल थिक हो जाता है और उसके बाद पतला हो जाता है, फैल जाता है, तो दवाई ऐसी है जो ब्लड प्रेशर को भी कम करती है और दिल को फैलने से भी रोकती है। इस तरह की आजकल आधुनिक दवाइयां हैं जिनका हमारे को फायदा करना चाहिए। और ये दवाइयां जो है ब्लड प्रेशर को कम करने की दवाई किडनी को भी प्रोटेक्ट करती है कि आगे किडनी की बीमारी ना आए। तो बहुत सारी ब्लड प्रेशर की अब वैरायटी ऑफ मेडिसिन आ गई हैं और डॉक्टर बिल्कुल चूज करके आपको जो है वो दवाई दे तो वो बहुत अच्छा है। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है हमारे देश के अंदर कि पार्क के अंदर जो है दो लोग मिलते हैं और वो कहते हैं जी मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, वो कहता है जी मेरे बेटे ने भी चेक किया था ब्लड प्रेशर मेरा बढ़ा हुआ आता है, तुम क्या खा रहे हो? कहता है मैं तो ये गोली खा रहा हूँ। तो वो कहता है चलो भाई मुझे भी दे दे, मैं भी ये खा लेता हूँ। फिर वो कहता है भाई इससे तो ब्लड प्रेशर कम हो रहा है, बहुत बढ़िया दवाई है। तो डेफिनेटली ब्लड प्रेशर आपका कम होगा, मगर ये भी देखना चाहिए कि उसमें आपको क्या वही दवाई आपके लिए सबसे ज्यादा सूटेड है कि नहीं, तो उसको टेलर मेक करना पड़ता है पेशेंट्स के लिए बहुत ही ज्यादा एक्यूरेटली। प्रेगनेंसी में अगर किसी को जो है वो ब्लड प्रेशर हो जाता है तो उसमें कई दवाइयां होती है जो प्रेगनेंसी में हम नहीं देते, तो बड़ी स्पेसिफिक ब्लड प्रेशर की दवाइयां होती है जिनको हम प्रेगनेंसी में देते हैं, नहीं तो प्रेगनेंसी में जब डिलीवरी के दौरान जो है वो स्त्री को झटके आने की संभावना हो जाती है या जिसको मिर्गी का दौरा बोलते हैं, और वो लाइफ के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है।
तो इस तरह की स्थिति को बचाने के लिए तो एक्यूरेट दवाइयाँ अगर हम मरीज को देंगे तो सबसे ज्यादा बेनिफिट उससे होगा पेशेंट्स को।
डॉक्टर साहब, हमने देखा है कि लोग क्या करते हैं कि दवाइयाँ तो लेते नहीं हैं, अपने हिसाब से एक्सरसाइजेस करते हैं, अपने हिसाब से कुछ भी बाजार से देसी दवाइयाँ, वो भी आयुर्वेदिक डॉक्टर से कंसल्ट ना करके अपने आप ही लेना शुरू कर देते हैं, तो इससे कितने नुकसान के चांसेस होते हैं?
बिल्कुल, इससे नुकसान के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और हम बहुत ज़्यादा लोगों को अनफॉर्चुनेटली हमारे देश के अंदर आयुर्वेदिक डॉक्टर, होम्योपैथिक डॉक्टर, यूनानी डॉक्टर वो इस मेंटालिटी को पब्लिक तक पहुंचा चुके हैं और इस हद तक पहुंचा चुके हैं कि मुझे लगता है कि शायद अगली पीढ़ी को भी जो है ये समझाना मुश्किल हो कि हर चीज़ का साइड इफेक्ट होता है। लोग कहते हैं जी आयुर्वेदिक दवाई है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ले लो, ट्राई कर लो, क्या क्या नुकसान होता है।
आप अपने आप ही ले लेते हैं केमिस्ट से पूछ के, किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास भी नहीं जाते समटाइम्स तो।
अपने आप ही बिल्कुल, मगर नुकसान तो हर चीज का होता है। तो हमारे पास तो वो लोग आते हैं जो इनको ले रहे हैं और लेने के बाद उनको नुकसान हो गया, साइड इफेक्ट हो गया है, और वो हमारे पास आते हैं और बताते हैं कि जी हम ये आयुर्वेदिक दवाई ले रहे थे। आ, हमें ये देखना पड़ेगा कि एलोपैथिक दवाई और आयुर्वेदिक दवाई के अंदर फर्क क्या है। तो अगर हम बात करें कि आंवले की मान लीजिए बात करते हैं, हम कहते हैं आंवला जो है उसके अंदर विटामिन बहुत होते हैं, विटामिन सी होता है मान लीजिए।
जी।
एक पर्टिकुलर बीमारी होती है स्कर्वी, जो हमारे जबड़ों की, हमारे गम्स की बीमारी होती है, गम्स में खून निकलने लगता है, ऐसी बीमारी होती है, उसके लिए विटामिन सी की जरूरत होती है। तो हम या तो आंवला भी दे सकते हैं, हम ये कहें कि भाई आंवला खाओ, इसके अंदर विटामिन सी है। और दूसरी चीज ये है कि हम उसी विटामिन सी को हम एक्सट्रैक्ट करें, उसको प्यूरिफाई करें और मेडिसिन के फॉर्म में जो है वो पेशेंट को दें। जैसे कि हम जो है कोएंजाइम कहते हैं या कॉड लिवर ऑयल कहते हैं, या हम जो है वो आ, कई दवाइयों के अंदर जैसे कि पाम बाक ऑयल है, पाम बाक ऑयल हो गया, पाम का जो पेड़ होता है उसकी जो छाल होती है, उसका जो तेल होता है, उससे आ, हमने ये पाया है कि उससे फेफड़े की बीमारी के अंदर जो है थोड़ा फायदा होता है। तो जब साइंस ये पाती है कि उसका फायदा होता है तो उसको प्यूरिफाई करके, जिसके अंदर से उसके अंदर की कमियां हटा के, फिर उसको रिसर्च करके, यानी कि सौ लोगों में दिया, सौ लोगों में नहीं दिया, उसके बाद उसको एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, छह महीना उसको मेजर किया, किसी को एक गोली दी, किसी को दो गोली दी, किसी को तीन गोली दी, और उसको एक्यूरेटली डायग्नोस करके कि भाई तीन वाले को नुकसान हो गया था, दो वाले को फायदा इतना नहीं हुआ, एक वाले को भी काफी फायदा हुआ, दो को ज्यादा नहीं हुआ, तो इसको एक ही बार दिन में हम दें तो ज्यादा सही रहेगा। तो इस तरह से करके और बहुत ही ज्यादा मतलब एडवांस तरीके से, एक्यूरेट तरीके से इसको मेजर करके और फिर ये डोजेस तय होती हैं कि ये क्या हमारे को फायदा देंगी, क्या हमारे को नुकसान देंगी। तो ऐसे ओवर द काउंटर अगर हम मेडिसिन ले लेते हैं या ऐसे ओवर द काउंटर हम आ, दवाइयाँ ले लेते हैं जिनके बारे में रिसर्चेज नहीं है। डेफिनेटली मैं ये नहीं कह रहा कि आयुर्वेदिक साइंस अच्छी साइंस नहीं है। आयुर्वेदिक साइंस, होम्योपैथिक साइंस, ये साइंस है। इसके जो जानकार है इसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप जो है वो एलोपैथिक का इलाज नहीं लेना चाहते हैं, आप मान लीजिए आयुर्वेदिक का इलाज लेना चाहते हैं, होम्योपैथिक का लेना चाहते हैं, तो उनके प्रॉपर डॉक्टर से प्रॉपर कंसल्ट करके, प्रॉपर सलाह से आप जो है चलेंगे तो आप डेफिनेटली फायदे में रहेंगे, वरना हंड्रेड परसेंट नुकसान ही होगा।
एक्सरसाइज की जहाँ बात आती है तो जो इनका बीपी हाई रहता है रेगुलर, उन्हें किस तरह के व्यायाम करने चाहिए और किस तरह के छोड़ देने चाहिए?
बिल्कुल, देखिए बीपी हाई जिन लोगों का रहता है उसमें जो है जो व्यायाम मेनली हमें करना चाहिए वो कार्डियक ट्रेनिंग करनी चाहिए। कार्डियक ट्रेनिंग का मतलब ये है कि हमारे को जो है वो अपनी एक्सरसाइज करनी चाहिए जिसके अंदर हम अपनी दिल की धड़कन को थोड़ा सा बढ़ा रहे हैं, हार्ट की ट्रेनिंग कर रहे हैं और हमारा स्टेमिना जो है वो ग्रो हो रहा है। तो इस तरह की एक्सरसाइजेस, ये स्विमिंग हो सकती है, ये जॉगिंग हो सकती है, ये फिटनेस ट्रेनिंग हो सकती है, ये कार्डियो वर्कआउट हो सकता है, ये सारी चीजें हमें फायदा देंगी। ऐसे स्थिति के अंदर जो है वो बहुत ही ज्यादा हैवी वेट करना हमारे को नुकसान देगा। दूसरी चीज एक ये भी है कि बीपी हमारे बॉडी का एक रिस्पॉन्स है। ये ऐसा नहीं है कि अगर एक नॉर्मल व्यक्ति है उसके सामने शेर आ जाएगा तो उसका बीपी बढ़ना चाहिए, जिससे कि उसके बॉडी के अंदर खून का एकदम बहाव तेज हो जाए उसके मसल्स में और वो भागने के लिए तैयार हो जाए, जिसको हम एक फ्लाइट मैकेनिज्म कहते हैं।
जी।
या किसी को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाए तो वो लड़ने के लिए तैयार हो जाए, जिसको हम फाइट मैकेनिज्म कहते हैं। तो ये बॉडी का रिस्पॉन्स है। अगर आपको मान लीजिए चोट लग गई है या आपको सर में दर्द हो रहा है या आपको जो है वो दुख है बहुत ज्यादा, कोई प्रॉब्लम हो गई है घर के अंदर, ऐसे समय में आप अपना बीपी चेक करेंगे तो आपका बीपी बढ़ा हुआ आएगा और आप परेशान होकर डॉक्टर के पास भागेंगे कि जी मेरा बीपी तो बढ़ गया। तो बीपी चेक करने का समय वो नहीं है जब आपको कोई तकलीफ हो। बीपी चेक करने का समय है जब आप रिलैक्स्ड हो। इसका मतलब ये है कि सुबह सुबह आप आठ बजे नौ बजे जब आप उठें तो बिस्तर पे आप लेटे हैं, आप अपना बीपी चेक करिए बिल्कुल रिलैक्स कंडीशन में। या अगर आप जो है वो जैसे जैसे दिन बढ़ता जाएगा आपका बीपी भी थोड़ा थोड़ा बढ़ता जाएगा, क्योंकि आप दिन में एक्सर्शन कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, तो बीपी आपका बढ़ जाएगा। तो आप आराम से रिलैक्स होके मान लीजिए कि एक ग्लास ठंडी लस्सी गर्मियों में लेके और आप अपना बीपी चेक करिए तो आपका बीपी कुछ हद तक नॉर्मल आएगा। आ, मगर आप अपना बीपी तब मत चेक करिए जब आपको और कोई तकलीफ चल रही हो, यानी कि आपको जो है वो हेडेक हो रहा है, आप बीपी चेक कर रहे हैं, पैर में चोट लग गई है, आप बीपी चेक कर रहे हैं, ऐसी सारी स्थिति में आपका बीपी बढ़ा हुआ आएगा और आप बिना किसी कारण के परेशान होकर डॉक्टर के पास भागेंगे दिन में रात में कि भाई मेरा बीपी बढ़ गया, मेरे को क्या करना चाहिए। तो बीपी को जो है वो बड़े रिलैक्स टाइम में लेना चाहिए और बड़े रिलैक्स टाइम में जो है बीपी को मेजर करना चाहिए। मैं दर्शकों को जो है वो यही कहना चाहूंगा कि ब्लड प्रेशर जो है वो आ, एक पागल घोड़े की तरह है, जिसके अगर हमने लगाम अच्छे से नहीं लगाई तो ये हमारी ज़िंदगी को पूरी तरह तबाह कर देगा, बिल्कुल जिसको बोलते हैं ना तहस नहस कर देगा। तो ये पागल घोड़े की है तो इसको लगाम लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ब्लड प्रेशर है तो उस पर जो है आप लगाम लगाइए, आप अपनी दवाइयाँ रेगुलरली लीजिए और ये आपकी आपकी जीवन जो है वो बहुत ही सफल और बहुत ही स्मूथ और लाइफ लॉन्ग आपकी जो है उसमें एक भी दिन की कमी नहीं आएगी, घाटा नहीं आएगा। अगर आप अपने ब्लड प्रेशर को जो है वो पूरी तरह कंट्रोल रखेंगे तो आपकी एक डाइट अच्छी होनी चाहिए, खाने में नमक का परहेज करिए, आप अपने दिन में जो है वो ढाई से तीन लीटर जो है वो पानी पीजिए और रेगुलर एक्सरसाइजेस करिए जिससे कि आपका ब्लड प्रेशर जो है वो अच्छे से कंट्रोल में रहे।
थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने हमें ब्लड प्रेशर के ऊपर बहुत अच्छी जानकारी दी। और दर्शकों से हम कहना चाहेंगे, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा है कि अगर किसी को भी अगर ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, प्लीज कंसल्ट विद डॉक्टर, अपने आप दवाएँ ना लें। एलोपैथी में भी आप आजकल बहुत अच्छी दवाएँ आ रही हैं जिनके साइड इफेक्ट्स भी फायदा देते हैं, तो एलोपैथी का भी हम ऑप्शंस ले सकते हैं। इट्स नॉट ए बैड. आज की डेट में बहुत रिसर्च करके एलोपैथिक की बढ़िया मेडिसिन आ रही है, लेकिन अगर आयुर्वेद या होम्योपैथी आप ऑप्ट करते हैं तो उनके भी क्वालिफाइड प्रैक्टिशनर्स के पास जाके ये ट्रीटमेंट लें। Thank you sir, thank you very much.
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.